हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है राज एंड आप सभी लोग का welcome है आपके और हमारे यूट्यूब चैनल LUCKY RJ में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, अगर दोस्तों आप सभी लोग एक आधार सेवा केंद्र ओपन करना चाहते हो तो दोस्तों आप सभी लोग के लिए एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है, क्योंकि दोस्तों आधार सेवा केंद्र ओपन करने के लिए एक न्यू सर्टिफिकेट पोर्टल को लॉन्च किया गया है, जिस पोर्टल के माध्यम से सिर्फ आप सभी लोग 10 मिनट के अंदर आधार कार्ड की सर्टिफिकेट को प्राप्त कर सकते हो एंड दोस्तों आप सब लोग आधार सेवा केंद्र के लिए आवेदन कर सकते हो। चलिए दोस्तों इस कमाल की वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं।
सबसे पहले वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोग को Aadhaar training testing certificate portal की ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। डायरेक्ट आप सभी लोग इस वेबसाइट पे आ जाना। आधार इनरोलमेंट यानी कि नया आधार कार्ड बनाना और आधार कार्ड में अपडेट करना चाहते हैं यानी कि ऑपरेटर बनना चाहते हैं, तो कुछ इस टाइप से वेबसाइट में आप सभी लोग आ जाना। यहाँ पे सबसे पहले ऑप्शन दिया गया है registration का, तो आप लोग एक बार इस पर क्लिक करना। यहाँ पे दोस्तों कुछ क्राइटेरिया रखी गई है, जिसमें कि दोस्तों अगर आप सभी लोग ट्वेल्थ पास आउट हो तभी जाके ये सर्टिफिकेट को ले सकते हो। तो अगर आप सभी लोगों ने टेंथ क्लास पास आउट किया हुआ है फिर भी दोस्तों आप सभी लोग ये सर्टिफिकेट को ले सकते हो। यहाँ पे दोस्तों और भी बहुत सारी चीज़ें दी गई है जो कि आप सब लोग यहाँ पे पूरी फुल्ली तरीके से रीड आउट कर सकते हो। अब यहाँ पे आप सभी लोग को नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। ये दोस्तों आप सभी लोग का registration का पेज ओपन हो चुका है U I D I candidate registration का। अब यहाँ पे दोस्तों आप सभी लोग को अपना पूरा नाम, अपने फादर का नेम, अपना डेट ऑफ बर्थ, अपने जेंडर का सिलेक्शन करना है। यहाँ से कैटेगरी के ऑप्शन पे आओगे तो आप अपने कैटेगरी को चूज करना। यहाँ से आप अपने ईमेल आईडी को टाइप करना, साथ ही साथ यहाँ से आप अपने मोबाइल नंबर को टाइप करना और वेरीफाई करना। साथ ही साथ एजुकेशन की बात करूँ तो आप सभी लोग यहाँ पे दोस्तों लोग के एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है वो यहाँ पे आप सभी लोग को चूज़ करनी होगी। फॉर एग्जांपल अगर आप लोगों ने फिफ्थ क्लास की भी पढ़ाई की हुई है फिर भी ऑप्शन दिया हुआ है कि आप लोग ये सर्टिफिकेट को ले सकते हो। अपलोड एजुकेशन डॉक्यूमेंट यानी कि आप सभी लोग को अपना जो भी मार्कशीट या जो भी चीज़ें हैं आप लोग के एजुकेशन से रिलेटेड उसको यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। यहाँ पे आप लोग को कोई भी परेशानी नहीं होगा। साथ ही साथ यहाँ पे आप लोग को अपना पूरा एड्रेस को फिलअप करना पड़ेगा, अपने पिन कोड का यहाँ पे टाइप करना पड़ेगा और साथ ही साथ यहाँ से आप सब लोग अपने स्टेट को सिलेक्ट करोगे, यहाँ से आप सब लोग अपने डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करोगे और दोस्तों आप सभी लोग को केवाईसी करना पड़ेगा अपने आधार वेरिफिकेशन के लिए। तो यहाँ पे आप सभी लोग अपने आधार कार्ड का नंबर डालोगे एंड वेरीफाई करोगे। इसके बाद दोस्तों आप सभी लोग को एक ऑथराइजेशन डॉक्यूमेंट आप सभी लोग को लेना पड़ेगा। दोस्तों ये ऑथराइजेशन लेटर क्या होता है, इसको कैसे अपलोड करना है, बनाना कैसे है, चलिए मैं आप लोग को बता देता हूँ। उसी के नीचे आओगे तो डाउनलोड टेम्पलेट का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो ये है दोस्तों एक ऑथराइजेशन फॉर्मेट लेटर। बेसिकली दोस्तों इसमें कुछ भी नहीं करना पड़ता है आप सभी लोग को, अपनी जो भी बेसिक डिटेल्स है वे सारी डिटेल्स को फिल करनी पड़ती है।
साथ ही साथ दोस्तों आप सभी लोगों ने जिस भी कंपनी के द्वारा आधार सेंटर लेने का प्रस्ताव रखा है दोस्तों, जिस भी कंपनी के थ्रू आप लोग आधार सेवा केंद्र ओपन करना चाहते हो उस कंपनी का दोस्तों बेसिकली जो डिस्ट्रिक्ट मैनेजर होते हैं उनका सिग्नेचर या एक स्टाम्प लगवा लेना है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं एक सी एस सी वैली हूँ और मैं सी एस सी के द्वारा आधार सेवा केंद्र ओपन करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे दोस्तों आप अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर के थ्रू एक स्टाम्प लगवा सकते हो एंड उन लोगों का एक सिग्नेचर कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे आप सभी लोग अपना एक फ़ोटो भी चिपका देना। इससे ज़्यादा दोस्तों इस ऑथराइजेशन लेटर में कुछ भी फिलअप करने की ज़रूरत नहीं है। अब दोस्तों चलिए हम लोग फिर से registration पेज पे आ जाते हैं। यहाँ पे दोस्तों उसी ऑथराइजेशन लेटर को अपलोड कर देना है जो कि मैंने आप लोग को बताया, और यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आप सभी लोग का registration कंप्लीट हो चुका है। अब आप सभी लोग को लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करने के लिए यहाँ पे एक बार इस पर क्लिक करो। यहाँ पे आप अपना यूज़र आईडी एंड पासवर्ड डालोगे जो आप सभी लोग को आप लोग के मैसेज में प्राप्त हो जाएगा। जैसे आप लोग registration कर दोगे उसी यूज़र आईडी एंड पासवर्ड को डालोगे और लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करोगे। इस टाइप से आप सभी लोग का फुल्ली डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आप सभी लोग को ऑप्शन देखने को मिलता है my profile का। आप लोग एक बार इस पर क्लिक करना। आप सभी लोग को सबसे पहला नंबर अपने प्रोफाइल को कंप्लीट करना पड़ेगा, जिसमें कि सबसे पहले पर्सनल डिटेल्स, इसके बाद कॉन्टैक्ट डिटेल्स, इसके बाद एजुकेशन डिटेल्स, इसके बाद कोर्स परफॉर्मेंस, इसके बाद आप सभी लोग को सबमिशन करना पड़ेगा। पर्सनल डिटेल्स की बात करूँ तो दोस्तों यहाँ पे कुछ बेसिक सी डिटेल्स आप सभी लोगों से मांगी जाएंगी। एग्जाम्पल के तौर पे आप सभी लोग को फोटो अपलोड करना है, अपना कॉन्टैक्ट नंबर टाइप करना है, अपना अल्टरनेट मोबाइल नंबर टाइप करना है, नाम, date of birth, marital status, email ID, आप लोग का जेंडर, ये कुछ बेसिक सी डिटेल्स हैं जो कि पर्सनल इन्फॉर्मेशन के अंतर्गत आती है। ये सारी चीज़ों को फिल कर देना है। यहाँ पे ऑप्शन मिलता है सेव और नेक्स्ट का, तो आप लोग एक बार इस पर क्लिक करना। सबसे इंपॉर्टेंट है एजुकेशन डिटेल्स का, तो आप सभी लोग को यहाँ पे एजुकेशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप लोगों ने कितनी भी एजुकेशन क्यों ना की हो उसको यहाँ पे आप सभी लोग को सिलेक्ट करना है और अपने एजुकेशन डिटेल्स की कुछ बेसिक डिटेल्स फिल करनी पड़ेंगी, जिसके लिए आप लोगों ने यहाँ पे दिया गया है ईयर ऑफ पासिंग। आप लोगों ने जो भी एजुकेशन डिटेल्स दिया हुआ है उसको आप लोगों ने कितने ईयर में पास किया हुआ है उसको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसका मार्कशीट या कोई भी चीज़ें को यहाँ पे अपलोड करना है। साथ ही साथ यहाँ पे अगर कैंडिडेट एक्सपीरियंस की बात करूँ तो आप लोग यहाँ पे फ्रेशर के ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हो और यहाँ पे आप सभी लोग को सेव और ड्राफ्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। प्रोफाइल को सेटअप कर लेते हो तो आप सभी लोग को फिर से इसी तरह का डैशबोर्ड यहाँ पे ओपन हो जाता है। यहाँ पे आप सभी लोग को कुछ भी फिलअप करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है U I D A I information का, तो आप लोग एक बार इस पर क्लिक करना। यहाँ पे दोस्तों बेसिकली आप सभी लोग को पेमेंट करना पड़ेगा इस सर्टिफिकेट को लेने के लिए। ट्रेनिंग के ऑप्शन पे आओगे तो आप लोग फ्रेशर हो तो फ्रेशर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। स्टेट का यहाँ से आप सभी लोग को चूज़ कर लेना है। बेसिकली दोस्तों यहाँ पे सभी स्टेट के लिए ये ऑप्शन आया हुआ है, बट दोस्तों अभी फ़िलहाल तीन ही स्टेट को मैप किया गया है, तो आप अपने स्टेट को चूज़ कर लेना। और अगर आप लोग का स्टेट का नेम यहाँ पे नहीं आता है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, कुछ दिनों का वेट करना है, आप लोग के स्टेट का नेम भी यहाँ पे आ जाएगा। अब यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट का नेम चूज़ कर लेना है, अब सिलेक्ट जॉब रोल्स के ऑप्शन पे आओगे तो यहाँ पे आप सब लोग देख सकते हो आधार इनरोलमेंट और अपडेट ऑपरेटर का, तो फ्रेश के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। अब यहाँ पे आप सभी लोग को फीस जो लगेगा पंद्रह सौ नाइन्टी एट रुपये का लगेगा एंड टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ये वेबसाइट नहीं है इसलिए यहाँ पे पेमेंट नहीं हो पा रहा है, तो यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, आप लोग का पेमेंट कंप्लीट हो जाएगा। आप लोग पेमेंट कर देते हो, आप सभी लोग का डैशबोर्ड फिर से ओपन हो जाता है यहाँ पे। इसके बाद दोस्तों आप सभी लोग को आधार अपडेट और आधार इनरोलमेंट कैसे करना है इसके रिगार्डिंग आप सभी लोग को दोस्तों ट्रेनिंग दिया जाता है। तो अगर आप सभी लोग को आधार सेवा केंद्र ओपन करना है इसी पोर्टल के माध्यम से, गवर्नमेंट पोर्टल के माध्यम से, तो आप सभी लोग का ओपन हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों आधार सेवा केंद्र टेंडर के तौर पे आता है तो यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है आप लोग का व्यू बैच का, तो आप सभी लोग एक बार इस पे क्लिक कर देना, आप लोग का माई बैच का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे आप सभी लोग को अपने स्टेट का सिलेक्ट करना है, यहाँ से आप सभी लोग को अपने डिस्ट्रिक्ट का और यहाँ से आप सभी लोग को सेक्टर का, तो किस सेक्टर में आप सभी लोग काम करना चाहते हो वो यहाँ पे सिलेक्ट करना है। सब सेक्टर में आप लोगों को यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे मैं आईटी सर्विसेज के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ और जॉब रोल के ऑप्शन पे आओगे तो बहुत सारे जॉब रोल्स, तो यहाँ पे आप सभी लोग को आधार सेंटर के भी जॉब रोल्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। एग्जाम्पल के तौर पे मैं समझा रहा हूँ, तो अभी आधार का ऑप्शन नहीं आया हुआ है क्योंकि दोस्तों ये नई वेबसाइट है, किसी ने ट्रेनिंग भी स्टार्ट नहीं किया है, इसीलिए दोस्तों यहाँ पे ऑप्शंस नहीं आता है। तो अगर ऑप्शंस आ जाता है तो आप लोग एक बार इस पर क्लिक करना, अप्लाई फिल्टर के ऑप्शन पे क्लिक करना, यहाँ पे आप सभी लोग का बैच आईडी, ट्रेनिंग नेम सारी चीज़ें आ जाएगी एंड यहाँ पे आप सभी लोग को एक्शन का ऑप्शन मिलेगा। इस पर क्लिक करके आप सभी लोग इस पोर्टल के माध्यम से आधार सेवा केंद्र के लिए भी आवेदन कर सकते हो।
तो दोस्तों जैसा कि आप सभी लोगों ने देखा, कुछ इस प्रकार से आप सभी लोग आधार कार्ड की ट्रेनिंग यानी कि अपडेट और इनरोलमेंट सर्टिफिकेट प्राप्त कर सकते हो और इस सर्टिफिकेट की मदद से आप सभी लोग आधार सेवा केंद्र के लिए आवेदन भी कर सकते हो। अगर दोस्तों आप सभी लोग को आधार सेवा केंद्र आवेदन करने में कोई प्रॉब्लम हो रही है इस सर्टिफिकेट को लेने के बाद, तो आप लोग, आप सभी लोग वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो। मैं आप सभी लोग को डेफिनेटली एक नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा और उस वीडियो में मैं आप सभी लोग को आधार सेवा केंद्र अप्लाई करने से रिलेटेड फुल प्रोसेस बताऊंगा। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों और एक इंटरेस्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय।